यमुनानगर के कस्बा छछरौली में गश्त के दौरान देर रात कृषि विभाग को एक पिकअप गाड़ी से 30 कट्टे यूरिया खाद के मिले थे, जिसके बाद पिकअप के चालक ने पूछताछ में जो कुछ बताया उसके आधार पर आज पुलिस और कृषि विभाग ने छापेमारी कर अवैध यूरिया खाद गोदाम का पर्दाफाश किया, जिसमें हजारों की तादाद में यूरिया के बैगों को स्टोर किया गया था। कृषि विभाग अधिकारियों की माने तो जो स्टॉक यहां पर इकट्ठा किया गया था उसकी पिछले एक माह से कृषि विभाग को कमी खल रही थी। कृषि अधिकारियों के मुताबिक जांच में पाया गया है कि इस यूरिया खाद के बनने की तिथि अक्टूबर माह 2021 की है, यानी ये स्टॉक यहां पर कुछ दिन पहले ही आया है।
हम यहाँ गोडाउन पे आए तो ये गोडाउन बंद था। जब इसको खुलवाया तो यहाँ देखा गया कि यहाँ बहुत सारा खाद पड़ा था, यूरिया NFL का, NFL company का यूरिया। फिर हमने इसको काउंट किया तो ये 1520 बैग यूरिया मिला जो एग्रीकल्चर यूज़ का है। ये पंजेटो खाद स्टोर के नाम से एक डीलर है जो कि हमारा कृषि विभाग का लाइसेंसी भी है। उससे वो आदमी खुद तो मिला नहीं है, लेकिन उससे फ़ोन पे पूछताछ की गई। यहाँ पे उसकी मशीन रखी गई थी, पोस्ट मशीन, वो देखा गया, उसमें चेक किया गया, उसका स्टॉक रजिस्टर चेक किया तो इस खाद का कोई रिकॉर्ड नहीं मिला, ना इसका कोई बिल है, ना ये पोस्ट मशीन में चढ़ा हुआ है, इसका कोई रिकॉर्ड नहीं है।
फिलहाल पूरी अवैध है पूरी तरह से।
अभी तक जो प्राइमा फेसिंग है उसमें यही लग रहा है कि भी ये अवैध है, कहीं बाहर से आया है या जो भी है।
यहां पर बता दें कि गांव पंजेटो में पकड़े गए इस अवैध खाद गोदाम की जगह पर कुछ दिन पहले ताज नाम का होटल चल रहा था, जिसे कुछ समय पहले ही डीटीपी विभाग ने सील किया था, लेकिन इसकी सील को तोड़कर यहां पर अवैध गतिविधियों को अंजाम दिया जा रहा था। फिलहाल रेड पड़ते ही यहां पर मौजूद लोग फरार हो गए। फिलहाल अब यहां पर दो दो मामले आने के बाद दो थानों की पुलिस इस मामले की जांच में जुट गई है।
ऐसा है, कल हमने एक लड़के को पकड़ा था जिसके पास एक पिकअप थी जिसमें खाद थी।
जी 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 जी।
उस खाद के बारे में उसके पास कोई बिल वगैरह नहीं थे। हमने क्वालिटी कंट्रोल ऑफिसर को बुला के चेक करवाया तो वो इलीगल पाई गई। उसमें 7/10/55 का हमने मुकदमा दर्ज कर दिया था। अब रात को उसके पूछताछ करी, पूछताछ के बाद उसने बताया कि हम जहाँ से लेकर आए थे उसकी निशानदेही के लिए यहाँ आए थे, यहाँ काफ़ी वो मिली है, खाद मिली है। तो अब एक अपने जो क्वालिटी कंट्रोल अफसर हैं ये अभी इसमें जो इनकी लीगल प्रोसीडिंग्स करने लग रहे हैं। इसके बारे में मुझे नहीं पता, एक्चुअली में ये मेरे थाने एरिया का नहीं है तो इसके बारे में मुझे नहीं पता इसे सील हुआ था या नहीं हुआ था, लेकिन इसमें SHO सदर जगाधरी को बुलाया, वो करेंगे इसे।
यूरिया खाद के एक बड़े स्टोर का पर्दाफाश होना कई सवाल खड़े कर रहा है, क्योंकि जिस तरह से यहां पर इतनी ज्यादा संख्या में यूरिया को स्टॉक किया गया था, जरूरत है कि मामले की पूरी जांच हो और जो भी दोषी पाया जाए उसके खिलाफ कड़ी कार्रवाई की जाए। पंजाब केसरी टीवी के लिए यमुनानगर से ब्यूरो रिपोर्ट।